देश में सात चरणों में मतदान होने हैं। ऐसे में अब तक छह चरणों के लिए वोटिंग हो चुकी है। अब एक जून को आखिरी चरण के लिए मतदान होगा, उसके बाद चार जून को नतीजे जारी होंगे। इस बीच अलग अलग राजनीतिक विश्लेषक अपनी अपनी प्रिडिक्शंस कर रहे हैं। हाल ही में राजनीतिक विश्लेषक Yogendra Yadav ने लोकसभा चुनाव को लेकर अपना फाइनल Prediction जारी किया। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल हाल ही में राजनीतिक विश्लेषक Yogendra Yadav ने लोकसभा चुनाव को लेकर अपना फाइनल Prediction जारी किया। इस Prediction में उन्होंने बताया कि इस बार किसकी सरकार बन रही है, एनडीए और india गठबंधन को कितनी सीटें आ रही हैं। Yogendra Yadav कहते हैं, इस बार 400 पार तो दूर भाजपा को बहुमत मिलना मुश्किल होगा। उन्होंने bjp कांग्रेस की सीटों के साथ एनडीए और india गठबंधन की सीटों पर भी Prediction किया है। Yogendra Yadav का दावा है कि इस बार लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को पचासी से 100 सीटें मिल सकती हैं, वहीं india गठबंधन को 120 से 135 सीटें मिल रही हैं। Yogendra Yadav के मुताबिक कुल मिलाकर कांग्रेस और india गठबंधन को 205 से 235 सीटें मिल रही हैं। हालांकि उनका दावा है कि इस चुनाव में कांग्रेस एनडीए से पीछे रहेगी। राजस्थान को लेकर Yogendra Yadav कहते हैं कि राजस्थान और गुजरात में bjp को 10 सीटों का लॉस होगा। उन्होंने पहले कहा राजस्थान में करीब करीब 10 सीटों का नुकसान हो सकता है, फिर अपनी बात को रिपीट करते हुए उन्होंने गुजरात को जोड़ते हुए बताया कि राजस्थान और गुजरात को मिलाकर bjp को 10 सीटों का लॉस हो सकता है। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News.